जय हिंद दोस्तों, आज हम फिर से पैटर्न को हल करना सीखेंगे। पिछली क्लास में भी हमने पैटर्न को हल करना सीखा था, लेकिन उसमें हमने स्क्वायर वाले जो प्रश्न थे उसमें क्या पैटर्न रहता है उसे समझा। आज हम समझेंगे सीरियल वाले प्रश्न, जो इस प्रकार से प्रश्न आते हैं श्रेणी में इस प्रकार की संख्याएं दी रहती हैं और अगली संख्या पूछी जाती है या फिर बीच की संख्या मिस रहती है उसको पूछ लिया जाता है। तो आइए समझते हैं किस प्रकार से इनको हल करते हैं। सबसे पहले हम समझेंगे ये रहते क्या हैं। संख्या श्रृंखला, ये क्या होती है? संख्या श्रृंखला होती है। इसके अंतर्गत क्या रहता है देखिए, श्रृंखला का प्रत्येक पद एक निश्चित संख्या अथवा संख्या क्रम के रूप में व्यवस्थित होता है। क्या होता है? एक प्रकार से इसमें एक नियम बना दिया जाता है, उस नियम के अंतर्गत ये श्रृंखलाएं क्या होती हैं? व्यवस्थित होती हैं। ये जो श्रेणी होती हैं ये बनी हुई होती हैं। अब क्या करना है हमें? हमें व्यवस्था में लागू नियम को खोजना है और उसके अनुसार हमें उत्तर देना है, उसके अनुसार हमें इन्हें सॉल्व करना है। तो आइए समझते हैं इनके लिए जो महत्वपूर्ण बातें हैं, जिन्हें आप ट्रिक भी मान सकते हैं या फिर कुछ भी समझ लीजिए, जो सॉल्व करने का सबसे बेस्ट तरीका है क्या है। देखिए ऊपर वाला प्रश्न हम देखेंगे तो इसमें श्रेणी जो है वो बढ़ते हुए क्रम में है। किस प्रकार से है? बढ़ते हुए क्रम में। और महत्वपूर्ण बात क्या है, यदि श्रेणी बढ़ते हुए क्रम में है, मतलब कि इसमें या तो गुणा का नियम लगा है या फिर जोड़ का नियम लगा है, ठीक है। उसके बाद दूसरा प्रश्न देखिए, ये जो श्रेणी है, ये जो श्रृंखला है, ये किस प्रकार से है? घटते हुए क्रम में है। घटते हुए क्रम में है मतलब कि इसमें या तो माइनस का नियम लगा है या फिर भाग का नियम लगा है। दो महत्वपूर्ण बातें हैं जो हमें प्रश्न को देखते ही समझ में आ जानी चाहिए, ठीक है। मतलब संख्या यदि बढ़ते हुए क्रम में है तो या तो जोड़ हो रहा है या फिर गुणा हो रहा है, और यदि घटते हुए क्रम में है मतलब कि या तो माइनस हो रहा है या फिर भाग हो रहा है, ठीक। तीसरी बात, तीसरी बात क्या है, जब भी हमें इन्हें सॉल्व करना है, इन्हें हल करना है, सबसे छोटी संख्या जिस तरफ हो, चाहे आगे की तरफ हो चाहे पीछे की तरफ हो, हमें हमेशा छोटी संख्या से ही स्टार्ट करना है, ठीक है। जोड़ को याद रख लेंगे तो भी हम दोनों प्रकार के प्रश्न हल कर सकते हैं। किस प्रकार से देखिए, ये संख्याएं क्या हो रही हैं, बढ़ रही हैं, मतलब कि इनमें जोड़ हो रहा है, और जोड़ हो रहा है तो सबसे पहले हमें क्या करना है, जो अगली संख्या है उसमें से पिछली संख्या को माइनस कर देना है। उसी प्रकार अगले पद में जो अगली संख्या है उसकी पिछली संख्या माइनस कर देनी है, तो हमें क्या मालूम हो जाएगा, व्यवस्था में लागू नियम, ठीक है। तो क्या नियम लागू है देखिए, ये 9 है और इसकी अगली संख्या कितनी है, 13। 13 में से हम 9 को माइनस कर देंगे, कितना आ गया है, 4 आ गया है। इसी प्रकार हम अगली संख्या जो 13 के बाद है 17, इसमें से माइनस कर देंगे 13 को, कितना आ गया है, 4।
कितना डिफरेंस चल रहा है, चार का डिफरेंस चल रहा है, मतलब कि चार इनमें जुड़ता हुआ जा रहा है। एक और देख लीजिए, इक्कीस है अगली संख्या, उसकी पिछली है सत्रह, इसको माइनस करेंगे तो इसमें कितना आ रहा है चार, मतलब चार का डिफरेंस चल रहा है। अब हमने समझ लिया कि चार चार जुड़ता हुआ जा रहा है संख्याओं में, इसलिए बढ़ती जा रही हैं। तो पिछली जो संख्या है ट्वेंटी फाइव, इसमें भी हम क्या करेंगे, पच्चीस प्लस चार कर देंगे तो ये आ जाएगा उनतीस। आंसर हमारा देखिए सी वाला मैच हो गया। इस प्रकार से बड़े सरल तरीके से इनको हल करना है। हमें समझना क्या है, बढ़ते क्रम में है तो जोड़ या फिर गुणा हो रहा है, घटते क्रम में है तो या तो माइनस हो रहा है या फिर भाग हो रहा है। ठीक है, नीचे वाला देखिए, नीचे वाला क्या कह रहा है, श्रृंखला दो सौ अट्ठावन, एक सौ तीस, छियासठ, चौंतीस, अठारह। अब हमें सबसे पहली बात संख्याओं को देखकर एक तो घटते क्रम में है तो इसमें दो ही हो सकते हैं, या फिर भाग होगा या फिर माइनस होगा। ठीक है, और सबसे छोटी संख्या जिस तरफ होगी वहां से हम सॉल्व करेंगे। तो इसके आगे ना होकर कहां पर है, पीछे है, तो हम पीछे से ही स्टार्ट करेंगे तो भी हमारा आंसर सही आएगा। देखिए हमें क्या करना है, सबसे पहले तो इसमें देखना है माइनस हो रहा है कि भाग हो रहा है। चलिए यहां से हम देखेंगे तो हम क्या कर देंगे, उल्टे आ रहे हैं तो हमें उसका उल्टा करना पड़ेगा। जैसे हम पीछे की तरफ देख रहे हैं मतलब कि घटती है तो हमें वहां से जोड़ के देखना पड़ेगा, और यदि भाग हो रहा है तो पीछे से गुणा करके देखना पड़ेगा। तो चलिए हम पीछे से गुणा करके देख लें। अठारह है, अठारह इंटू टू कर दें तो ये कितना आ जाएगा, थर्टी सिक्स। आ कितना रहा है पद, थर्टी फोर। तो क्या करेंगे हम, यहाँ पर हमने थर्टी सिक्स आ रहा है, थर्टी सिक्स माइनस टू कर दिया है तो थर्टी फोर आ गया है, ये हो रहा है। ठीक है, अब देखिए इसका और करके देख लें, ये कितना है, थर्टी फोर इंटू टू करेंगे इसको तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा सिक्सटी एट, सिक्सटी एट आ रहा है, और यहाँ पर कितना है सिक्सटी सिक्स, मतलब कि सिक्सटी एट माइनस टू तो ये कितना आ गया है सिक्सटी सिक्स। नियम हमने पकड़ लिया है। नियम क्या पकड़ लिया है, ये इसका दुगना है, दुगने में से दो को माइनस कर दिया है, ये इसका दुगना है, ये वाला चौंतीस जो है दुगना किया, उसके बाद माइनस टू कर दिया, ये नियम लग रहा है। अब क्या करेंगे हम, हमें उस तरफ का लगाना है, उस तरफ का लगाना है मतलब कि जो हमने नियम खोजा उसका उल्टा कर देना है। जो माइनस किया है पहले उसको प्लस कर देना है, उसके बाद जो गुणा हो रहा है दो से उसको दो से भाग कर देना है। ठीक है, इसका क्या करना है, उल्टा करना है, क्योंकि हम पीछे से कर रहे हैं, और यदि आगे से करेंगे तो फिर हमें कुछ नहीं करना। यदि पीछे से स्टार्ट करेंगे, पीछे से क्या हो गया, हमें पकड़ने में आसानी हो गई, पकड़ने में आसानी हो गई तो हमने नियम पकड़ लिया, नियम का उल्टा कर देना है, जो माइनस हो रहा है उसको प्लस, मतलब कि अठारह प्लस दो कर दीजिए पहले, तो कितना हो गया बीस। अब क्या करना है, गुणा किया है दो से तो दो से भाग दे दो, कितना हो गया है दस। आंसर कितना आ जाएगा हमारा टेन, यानी ऑप्शन बी। अब देखिए ये जो सही है या नहीं है वो भी हम यहाँ पर चेक कर सकते हैं किस प्रकार से। ये दो सौ अट्ठावन है, दो सौ अट्ठावन टू फिफ्टी एट है, हमने क्या देखा है, पहले दो का जोड़ करना है, उसके बाद दो से भाग दे देना है, मतलब इसमें हो रहा है टू प्लस और भाग टू, ये नियम लगा हुआ है इसमें। देखिए सॉल्व करके दो सौ अट्ठावन है, टू फिफ्टी एट प्लस टू करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, टू सिक्सटी हो जाएगा। फिर दो से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, वन थर्टी हो जाएगा। अगला पद कितना है, वन थर्टी। इसमें भी वही करके देख लीजिए, दो प्लस करना है पहले तो ये हो जाएगा वन थर्टी टू, फिर दो से भाग दे देंगे, इसको काटेंगे तो ये कितना आ जाएगा, सिक्सटी सिक्स। सही आ गया हमारा। अब डायरेक्ट हमें अठारह पे चलना है। अठारह पे क्या करेंगे, अठारह प्लस दो कर देंगे, ये हो जाएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी को दो से भाग दे देंगे, कितना हो जाएगा, टेन। ऑप्शन बी हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर। ठीक है, बड़े सरल तरीके से इन्हें हल करना है, बस दो तीन बातों को ध्यान रखना है। कौन सी, सबसे पहले हमने जैसे ही सीरीज देखी हमें ये अनुमान लगा लेना है। क्या अनुमान लगा लेना है, यदि बढ़ते क्रम में है तो प्लस का नियम या फिर गुणा का नियम लग रहा है। दूसरा।